हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से लेके आया हूँ नई जॉब की इंफॉर्मेशन। Recruitment जो है वो oil India limited की तरफ से है। आप सभी भारतीय इंडिया की किसी भी स्टेट से आते हैं तो यहाँ पे जो है आप आवेदन कर सकते हैं। फ्रेशर्स के लिए भी Recruitment है और एक्सपीरियंस candidate के लिए भी Recruitment है। उससे पहले थोड़ी सी इंस्ट्रक्शंस हैं जो मैं आपको पहले जो है वो दे देता हूँ, ताकि आपको जब आप अप्लाई करने जाएँ तो आपको परेशानी ना आए। यहाँ पे क्लिक करके आप जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं एडवर्टाइजमेंट को। इसका डायरेक्ट लिंक मैं आपको अपनी अपनी वेबसाइट पर जो है वो दे दूंगा ताकि आपको कोई ढूंढने में परेशानी ना आए। दूसरा, यहाँ पे पिक्चर्स के साइज़ जो है वो बताए गए हैं कि कितनी साइज़ की जो है वो आपकी पासपोर्ट पिक्चर होनी चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए। बाकी यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर भी बताए गए हैं, तो यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट करके उनसे जानकारी भी ले सकते हैं। अब दोस्तों डिटेल में देखते हैं क्या लिखा गया नोटिफिकेशन में। ऑयल इंडिया जो है वो लिमिटेड की ये Recruitment है, Navratna Public Sector Enterprise है। आप जो है पीएसयू जो है इसको बोल सकते हैं। Recruitment दोस्तों जो है वो ग्रेड सी, ग्रेड बी और ग्रेड ए के लिए है। यहाँ पे दोस्तों Recruitment जो है अलग अलग पोजीशन के लिए है और अलग अलग तरह का जो है वो क्वालिफिकेशन मांगा गया है। फिलहाल हम बात करेंगे उनके बारे में जिनमें एक्सपीरियंस जो है वो नहीं मांगा गया या मांगा गया तो बिल्कुल नाम मात्र का मांगा गया। तो यहाँ पे दोस्तों फिलहाल सबसे पहली Recruitment है सीनियर ऑफिसर इलेक्ट्रिकल के लिए। नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे पाँच है, सिक्सटी थाउजेंड पर मंथ आपको सैलरी मिल जाएगी। फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बात करें क्वालिफिकेशन की तो बैचलर डिग्री अगर आपने कर रखी है चार साल की इलेक्ट्रिकल में आप अप्लाई कर सकते हैं सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ। उसके अलावा अगर नेक्स्ट जॉब की तरफ बढ़ें तो सीनियर ऑफिसर एचआर की Recruitment है। यहाँ पे दोस्तों नंबर ऑफ वैकेंसीज दो हैं, सेम सैलरी मिलेगी, उनतीस साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। बाकी age relaxation as per government rule मिलेगी। यहाँ पे दोस्तों एमबीए वाले अप्लाई कर सकते हैं, H R, H R D, H R M में अगर आपने कर रखी है आप अप्लाई कर सकते हैं। दो साल की पर्सनल मैनेजमेंट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। बाकी पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा अगर आपने कर रखा है मैनेजमेंट में तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों सीनियर ऑफिसर लीगल के लिए बैचलर डिग्री एलएलबी अगर आपने करी हुई है आवेदन कर सकते हैं। सीनियर ऑफिसर मैकेनिकल के लिए अगर आपने बैचलर डिग्री कर रखी है मैकेनिकल में आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ये चार साल की मांगी है, सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप आगे बढ़ेंगे तो सीनियर ऑफिसर इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए अगर आपने बैचलर डिग्री इंस्ट्रूमेंटेशन में कर रखी है बी बी टेक चार साल वाली, सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं। सीनियर ऑफिसर जियोफिजिक्स के लिए अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएट जो है वो डिग्री कर रखी है जियोफिजिक्स में, अप्लाइड जियोफिजिक्स में, आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी ज़्यादा जानकारी के लिए आप नोटिफिकेशन रीड करिएगा, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। उसके अलावा दोस्तों ये नंबर ऑफ वैकेंसीज जो हैं ये चेंज भी हो सकती हैं, इनको बढ़ाया भी जा सकता है, कम भी करा जा सकता है, ये कंपनी के अपने हाथ में जो है वो होता है। बाकी दोस्तों अगर आप जो है अप्लाई कर रहे हैं बैचलर डिग्री के लिए वो चार साल की होनी चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है तो वो दो साल की होनी चाहिए। यहाँ पे दोस्तों बात करें एप्लीकेशन फ़ीस की तो एप्लीकेशन फ़ीस भी रखी गई है फाइव हंड्रेड जो है वो आपको फ़ीस पे करनी पड़ेगी। साथ में जो एप्लीकेबल टैक्सेस जो होंगे वो भी पे करने पड़ेंगे। बाकी S C, S T, P W D, ex serviceman, economically weaker section के लिए किसी भी तरह का फ़ीस का क्राइटेरिया नहीं रखा गया, आप बिना फीस के जो है आवेदन कर सकते हैं। बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की, तो जैसे आप अप्लाई कर देंगे उसके बाद वो जो है वो एलिजिबल candidate को जो है वो शॉर्ट लिस्टेड करेंगे और उनको जो है वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। उसके बाद ग्रुप डिस्कशन या ग्रुप टास्क जिसको बोला जाता है वो लिया जाएगा और उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू के माध्यम से आपकी सिलेक्शन होगी। तो बेसिकली यहाँ पे जो है वो तीन स्टेप होने वाले हैं। सबसे पहले टेस्ट होगा, उसके बाद ग्रुप डिस्कशन और तीसरा जो है वो पर्सनल इंटरव्यू होगा। उसके अलावा दोस्तों जो है अप्लाई करने के लिए यहाँ पे लिंक दिया हुआ है। लिंक मैंने शुरुआत में भी आपको बता दिया, एक दस दो हज़ार बीस से तीस दस दो हज़ार बीस तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। डायरेक्ट लिंक आपको हमारी वेबसाइट पर भी मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों नोटिफिकेशन में लिखी गई हैं। अगर आप एलिजिबल होते हैं तो ज़रूर इसके लिए आवेदन कीजिएगा, क्योंकि सैलरी इसमें आपको अच्छी खासी मिल रही है। सिक्सटी थाउजेंड आपको सैलरी जो है वो स्टार्टिंग में मिल जाएगी, तो अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो बहुत अच्छी बात है। बाकी जो लोकेशन होगी वो क्रॉस इंडिया, जहाँ पे इनके जो है वो ऑफिस या जो इनकी कंपनी की जो ब्रांचेज होंगी वहीं पे आपको जो है वो रखा जाएगा। फ़िलहाल जो है अगर आप इसके बारे में ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो आपको जो है वो नोटिफिकेशन रीड करना पड़ेगा। So thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसी ही Job Update को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि आने वाली जो Job Update है उसकी जानकारी आपको टाइम पे जो है वो मिल जाए। तो मिलते हैं ऐसी किसी नई Job Update के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।